हेलो दोस्तों, this is Amit and मैं स्वागत करता हूं आप सभी का मेरे YouTube channel AMJ4You में। तो जो ये आज का वीडियो है वो मैं प्रीवियसली एक वीडियो अपलोड कर चुका हूं कि आप PF में जब तक आपकी पासबुक नहीं देख सकते, जब का जब तक आपका e-Nomination वहां पे एंटर नहीं होगा और वो वेरीफाइड नहीं होगा। तो ये करने के बाद अगर आप PF निकालना चाहते हैं, ऑनलाइन विड्रॉ करना चाहते हैं, तो उसी के रिलेटेड आज का वीडियो रहने वाला है। तो सबसे पहले आपको लॉगिन करना है, URL आपको मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ से आपको जाना है और अपनी डिटेल्स के साथ इसमें लॉगिन करना है। तो जब आप लॉगिन कर लोगे तो आपको लेटर पर क्लिक करो और उसके बाद ऑनलाइन सर्विसेज में आपको जाना है। वहाँ पे क्लिक करके आप यहाँ से क्लेम जो भी आपका PF है उस पर आप क्लिक करोगे तो ये टैब ओपन हो जाएगी। यहाँ से आपको सबसे पहले जो बैंक अकाउंट नंबर जो आपका यहाँ पे दिया हुआ है आपने वो वेरीफाई करना है। तो that means आपको यहाँ पे अपने अकाउंट की डिटेल जाननी है, अकाउंट नंबर एंटर करना है। और ये आपका जब PF अकाउंट ओपन होता है तो उसके साथ एक बैंक अकाउंट अटैच होता है, तो वो सेम नंबर रहेगा, वही बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है। जब आप कंप्लीट बैंक अकाउंट नंबर आप एंटर करोगे तो उसके बाद जो नीचे वेरीफाई का पॉपअप दिया हुआ है उस पर क्लिक करना है। तो एक बार मैं एंटर कर लेता हूँ, उसके बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है, then yes पे, और आपका देख पाओगे वेरीफाई हो गया है। इसके बाद आपको प्रोसीड करना है फॉर ऑनलाइन क्लेम, क्योंकि आप ऑनलाइन क्लेम कर रहे हो तो उसके बाद आपको ऑनलाइन क्लेम पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको सेलेक्ट करना है वांट टू अप्लाई फॉर। यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कि आपका जो UAN number PF withdraw के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो वो टैब आपको सेलेक्ट करनी है। सर्विसेज में आपका जो PF अकाउंट है आपने जो दिया हुआ है वो आपको सेलेक्ट करना है कि किस ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड आपको विड्रॉ करना है। उसके बाद आपको रीज़न देना पड़ेगा कि आपका क्या रीज़न है जिसके लिए आप PF एडवांस में निकाल रहे हो, विड्रॉ कर रहे हो। और उसके बाद जो आपको एंटर करना है वो आपकी अमाउंट रहेगी। तो जितना आपके PF में होता है आप उसकी लिमिट तक कितना भी एंटर कर सकते हो। उसके बाद आपको Employee का जो आपका एड्रेस रहने वाला है वो आपको प्रोवाइड करवाना है। और जो लास्ट स्टेप रहेगा वो ये रहेगा कि आपको एक उसी बैंक के रिलेटेड एक कैंसिल चेक की फ़ोटो अपलोड करनी पड़ेगी। तो यहाँ से आप लोगों को दिख रहा होगा, आपको कैंसिल्ड जो चेक रहेगा उस पर लिखा होगा कैंसिल्ड एंड then वो आपको अपलोड करनी पड़ेगी। लेकिन आपको याद रखना है कि एरर ये आ रहा है कि जो फोटो आप अपलोड करोगे वो 100 के बी से 500 के बी के बीच में ही रहेगी, फॉर्मेट आपका ये इसमें मेंशन होगा। तो ये जब आप कर दोगे तो यहाँ पे चेकबॉक्स क्लिक करना है एंड गेट आधार OTP, इस पर आप करोगे तो जो आपका मोबाइल नंबर आधार कार्ड से रजिस्टर्ड होगा उसके ऊपर एक OTP आएगा, वो OTP आपको यहाँ पे एंटर करना है।
अभी थोड़ा सा टाइम लग रहा है क्योंकि ओटीपी अभी मेरे को रिसीव हुआ नहीं है। हाँ जी, तो अभी ये आपको ओटीपी एंटर करना है एंड then आप वैलिडेट ओटीपी एंड सबमिट पे आपको क्लिक करना है। जब आप ये कर दोगे तो आपका नीचे आप लोग पढ़ पा रहे होगे ओटीपी हैज़ बीन वेरीफाइड और जो आपकी एप्लीकेशन है P A D P F withdraw के लिए वो अप्लाई सक्सेसफुली हो गई। यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और उसको ओपन भी कर सकते हो कि क्या क्या चीज़ें हैं, क्या आपका यूएन नंबर है, कितना आपने क्या क्या अप्लाई किया है। तो ये वीडियो था जो क्वेरी काफ़ी लोगों की आई थी कि पीएफ हम कैसे निकाल सकते हैं अगर कोई भी सर्विसेज आपकी है और वहाँ से आप विड्रॉ करना चाहते हैं। तो ये वीडियो था। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जो हमारी नई वीडियोज़ आएंगी वो आप लोगों तक पहुँच पाएँ। Thank you.